Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ। current affairs का एक स्पेशल टॉपिक है। वर्तमान में भारत में कौन क्या है, जितने भी लेटेस्ट अपॉइंटमेंट नियुक्तियाँ हुई है 2018 और 19 में, उससे रिलेटेड current affairs का टॉपिक है ये। आपके आगामी जो भी एग्जाम्स होने वाले हैं, रेलवे के, NTPC, group D, SSC exams और जितने भी स्टेट गवर्नमेंट के और सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्जाम है, सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। नियुक्तियों से रिलेटेड तीन से चार क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, इसलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देख लें, आपका सारा कवर हो जाएगा। इसमें बहुत दोस्तों काफ़ी सेलेक्टेड चीज़ें मैं इसमें वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ, ठीक है। और इसके अलावा आपने चैनल Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसे ही डेली वीडियोज़ मिलता रहे एग्जाम से रिलेटेड। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें और शेयर करें। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा। पहला क्वेश्चन है हमारा, वर्तमान में भारत के मुख्य सूचना आयुक्त कौन है, यानी चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर। मुख्य सूचना आयुक्त वर्तमान में है सुधीर भार्गव। देखिए दोस्तों, इनको अभी हाल में नियुक्त किया गया है, इसलिए आप याद रखेंगे। और मुख्य सूचना आयुक्त, देखिए दोस्तों, सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन मुख्य सूचना आयोग के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो आपको बता दें दोस्तों कि इस आयोग की स्थापना हुई थी 12 अक्टूबर 2005 में, ठीक है। आरटीआई एक्ट के तहत इसकी स्थापना की गई थी, राइट टू इन्फॉर्मेशन आरटीआई एक्ट के तहत इसकी स्थापना की गई थी 12 अक्टूबर 2005 को। तो ये आप याद रखेंगे, वर्तमान में सुधीर भार्गव जी हैं chief information commissioner of India, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, संयुक्त राज्य अमेरिका में भारत के राजदूत किसे नियुक्त किया गया है, यानी यूएसए में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया हर्षवर्धन श्रृंगला को। इनको नियुक्त किया गया नवजोत सिंह सरना के स्थान पर, ठीक है। यूएसए में भारत के नए राजदूत कौन बन गए? हर्षवर्धन श्रृंगला, नवजोत सिंह सरना के स्थान पर। नेक्स्ट है हमारा, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड के नए अध्यक्ष CBIC, central board of indirect taxes and customs, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड, इसका फुल फॉर्म है central board of indirect taxes and customs, ठीक है। तो ये दोस्तों प्रणब कुमार दास को एस रमेश के स्थान पर नियुक्त किया गया, प्रणब कुमार दास को। देखिए दोस्तों सीबीआईसी, सीबीआईसी की स्थापना कब हुई थी, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सीबीआईसी की स्थापना हुई थी 26 जनवरी 1944 में, 1944 में, ठीक है। 26 जनवरी 1944 में सीबीआईसी की स्थापना हुई थी, ये आप याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो प्रणब कुमार दास अभी हाल में इनकी नियुक्ति की गई है, इसके नए चेयरमैन बने हैं। और वर्तमान में भारत के फाइनेंस मिनिस्टर कौन है? अरुण जेटली जी हैं, ठीक है, अरुण जेटली। हेडक्वार्टर कहाँ पे है सीबीआईसी का? न्यू दिल्ली में, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा फोर्थ नंबर का, सीबीआई के वर्तमान निदेशक कौन है? सीबीआई, इनको भी अभी हाल में नियुक्त किया गया है, Central Bureau of Investigation, Central Bureau of Investigation CBI के नए निदेशक बन गए ऋषि कुमार शुक्ला, ठीक है, ऋषि कुमार शुक्ला। अब सीबीआई के बारे में जान लेते हैं थोड़ा सा। सीबीआई एक गुप्तचर संस्था है भारत की। इसकी स्थापना हुई थी 1941 में, उन्नीस सौ इकतालीस में सीबीआई की स्थापना की गई थी। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में, ठीक है। ऋषि कुमार शुक्ला नए डायरेक्टर बन गए हैं CBI, Central Bureau of Investigation, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के वर्तमान में सचिव कौन है? अशोक कुमार सिंह। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के वर्तमान सचिव कौन है? अशोक कुमार सिंह। नेक्स्ट है, तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री हैं दूसरे कार्य के लिए लगातार दूसरी बार बने हैं। तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री लगातार दूसरी बार बन गए हैं। तेलंगाना राष्ट्र समिति के प्रमुख के चंद्रशेखर राव, ठीक है, के चंद्रशेखर राव तेलंगाना के लगातार दूसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं, ठीक है, के चंद्रशेखर राव। अगला क्वेश्चन है, भारत के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार, इकोनॉमिक एडवाइजर, भारत के chief economic adviser doctor Krishnamurthy Subramanian, doctor Krishnamurthy Subramanian Bharat के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार, याद रखिएगा डॉक्टर कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। अगला क्वेश्चन है हमारा, नए वित्त सचिव, भारत के नए फाइनेंस सेक्रेटरी सुभाष चंद्र गर्ग, ठीक है, सुभाष चंद्र गर्ग भारत के नए वित्त सचिव बने हैं। दोस्तों अगर आप NTPC और GROUP D एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जो एग्जाम होने वाला है अभी, तो उसके लिए एल बुक पब्लिशर द्वारा एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक तैयार की गई है। दोस्तों उसमें आपको previous year question paper twenty mock test मिलेंगे, साथ ही वन लाइनर क्वेश्चंस, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है। अब ई पी डी एफ है दोस्तों, मतलब पी डी एफ फाइल में बुक मिलेगी, आप परचेज कर सकते हैं। लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। मात्र थर्टी फाइव रुपीज़ की बुक है। यदि आप रेलवे एग्जाम की तैयारी करें तो काफ़ी बेस्ट बुक है और बहुत अच्छा मटेरियल दिया गया है, इतने कम प्राइस में आपको नहीं मिलेगा। तो आप देख लें, डाउनलोड करना होगा आपको, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूँ, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। ये सॉफ्ट कॉपी है, ठीक है, तो आप ज़रूर देख लें, काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है। और कमेंट बॉक्स में भी मैं उस बुक का लिंक दे दूँगा कमेंट सेक्शन में, तो वहाँ से भी आप परचेज कर सकते हैं। नेक्स्ट है बैंक ऑफ महाराष्ट्र के एमडी और सीईओ। बैंक ऑफ महाराष्ट्र के एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? ए एस राजीव को, ठीक है, A S Rajeev bank of Maharashtra के एमडी और सीईओ बने हैं। मिजोरम के नए मुख्यमंत्री, मिजोरम के नए मुख्यमंत्री कौन नियुक्त हुए हैं? जोरमथंगा, ठीक है, जोरमथंगा। देखिए मिजोरम की कैपिटल क्या है? आइजॉल है, ठीक है, मिजोरम की कैपिटल आइजॉल है। यहाँ पे आठ डिस्ट्रिक्ट है और इसका जो गठन हुआ था मिजोरम राज्य का वो तो बीस फरवरी, बीस फेब 1987 में, ठीक है। और मिजोरम के गवर्नर कौन है वर्तमान में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जगदीश मुखी हैं। कौन है? जगदीश मुखी हैं। और मिजोरम में राज्यसभा की एक सीट है, लोकसभा की भी एक सीट है, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, संघ लोक सेवा आयोग यानी UPSC, Union Public Service Commission, UPSC के नए अध्यक्ष अरविंद सक्सेना। ठीक है, यूपीएससी जो IAS, IFS, IRS exam conduct करता है, भारत का जो टॉप क्लास वन ऑफिसर होते हैं, इसी यही संस्था एग्जाम कंडक्ट करती है यूपीएससी। ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी यूपीएससी की? एक अक्टूबर 1926 में इसकी स्थापना हुई थी। ये भी नई दिल्ली में है, इसका नई दिल्ली में है। ठीक है, यूपीएससी। तो नए चेयरमैन अरविंद सक्सेना। भारत के नए मुख्य निर्वाचन आयुक्त, अभी हाल में नए मुख्य निर्वाचन आयुक्त बने सुनील अरोड़ा जी। ओम प्रकाश रावत के स्थान पर भारत के नए मुख्य निर्वाचन आयुक्त। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए दोस्तों, चुनाव आयोग की स्थापना कब हुई थी? अभी हाल में काफ़ी तो चर्चित है। तो चुनाव आयोग की स्थापना हुई थी 25 जनवरी 1950 में। ठीक है, और 25 जनवरी को दोस्तों प्रतिवर्ष राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। इसी दिन स्थापना हुई थी चुनाव आयोग की, तो प्रतिवर्ष 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस, नेशनल वोटर्स डे मनाया जाता है। ठीक है, सुनील अरोड़ा भारत के chief election commissioner of India हैं, सुनील अरोड़ा। अगला क्वेश्चन है, भारत के अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन है? तो अभी हाल में बने हैं जलज श्रीवास्तव जी। भारत के अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष जलज श्रीवास्तव। आईटीबीपी यानी भारत तिब्बतियन बॉर्डर पुलिस बल, ये बने हैं एस एस देसवाल हैं वर्तमान में। आर के पचनंदा के स्थान पर इनको नियुक्त किया गया एस एस देसवाल। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के नए अध्यक्ष बन गए अशोक कुमार गुप्ता, सुधीर मित्तल के स्थान पर। ठीक है, अशोक कुमार गुप्ता है भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के अध्यक्ष। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको एक जानकारी दे दें, अनंत कुमार के निधन के बाद केंद्रीय मंत्री डी वी सदानंद गौड़ा को रसायन और उर्वरक मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार और नरेंद्र सिंह तोमर को संसदीय मामलों का मंत्रालय सौंपा गया है। ठीक है, फिर अगला बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, भारत के छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? भारत के नए मुख्य न्यायाधीश chief justice of India CJI न्यायमूर्ति रंजन गोगोई बने हैं। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, स्पेन में भारत के राजदूत कौन बने हैं? संजय वर्मा। ठीक है, संजय वर्मा। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री है, निशस्त्रीकरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के लिए राजदूत और भारत के स्थायी प्रतिनिधि कौन नियुक्त है? पंकज शर्मा, अमनदीप गिल के स्थान पर। भारत के मुख्य सांख्यिकीविद कौन है? प्रवीण श्रीवास्तव हैं। ठीक है, प्रवीण श्रीवास्तव। अगला है, भारत के नए सॉलिसिटर जनरल कौन बने हैं? ये बने दोस्तों तुषार मेहता। अब ये क्या आपको पता है सॉलिसिटर जनरल कौन होता है? तो आपको बता दें उनका क्या काम होता है। चलिए हम आपको बताते हैं। सॉलिसिटर जनरल दोस्तों प्रधान पब्लिक प्रोसिक्यूटर होता है और ये केंद्र सरकार का दूसरा सबसे बड़ा विधि अधिकारी होता है। विभिन्न मामलों में अदालत में केंद्र सरकार का पक्ष रखता है। या फिर दोस्तों अन्य भाषा में कहें तो सॉलिसिटर जनरल कानूनी नुमाइंदगी होता है और अदालत और कानूनी मामलों में सरकार की तरफ से पेश होता है। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे, भारत का नया सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता। अगला है, इस्पात मंत्रालय में सचिव कौन है भारत सरकार के? बिनाव कुमार है। ठीक है, बिनाव कुमार।
चीन में भारत के राजदूत कौन बने हैं? विक्रम मिस्त्री। विक्रम मिस्त्री। नेक्स्ट दोस्तों, परमाणु ऊर्जा और परमाणु ऊर्जा आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? प्रसिद्ध वैज्ञानिक कमलेश नीलकांत व्यास, यानी के एन व्यास, ठीक है, के एन व्यास, कमलेश नीलकांत व्यास, परमाणु ऊर्जा आयोग के वर्तमान अध्यक्ष। और तो हमने देख लिया है भारत की छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति रंजन गोगोई। देखिए दोस्तों, अभी वर्तमान में स्वास्थ्य नहीं सही होने के कारण अरुण जेटली जो है नहीं थे वित्त मंत्री, अभी तीन महीने के अंतराल के बाद ये जो फिर से वित्त मंत्री के रूप में वापस आ गए हैं। डीआरडीओ यानी रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन, DRDO defence research development organisation के वर्तमान में अध्यक्ष हैं प्रसिद्ध वैज्ञानिक डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। ठीक है, डीआरडीओ। डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? 1958 में। कई बार एग्जाम क्वेश्चन पूछा जाता है ये। डीआरडीओ का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में, ठीक है, और जी सतीश रेड्डी वर्तमान में चेयरमैन है, ठीक है। इससे पहले हमने देखा था परमाणु ऊर्जा आयोग के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। परमाणु atomic energy commission of India, देखिए इसकी स्थापना कब हुई थी? एक मार्च 1958 में। ये सारी चीज़ें आप नोट डाउन करते चलिएगा अपने नोट्स में, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? परमाणु ऊर्जा आयोग का मुंबई में है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम। राज्यसभा के वर्तमान उपसभापति कौन है? तो एनडीए प्रत्याशी हरिवंश नारायण सिंह को नियुक्त किया गया था राज्यसभा में उपसभापति, ठीक है। तो ये थे दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट नियुक्तियों से रिलेटेड क्वेश्चन। I hope आपको ये क्वेश्चन सारे पसंद आए होंगे, आपको एग्जाम में बहुत हेल्पफुल होंगे। इस टॉपिक से आप मान लीजिए दो से तीन क्वेश्चन पक्का पूछा जाने वाला है। प्लीज़ वीडियो शेयर जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको ऐसी एग्जाम से रिलेटेड वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है। उसके अलावा आप जो मैंने बुक बताई आपको पीडीएफ बुक, उसका लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप परचेज कर सकते हैं। मात्र थर्टी फाइव रुपीज़ में आपको इतना अच्छा कंटेंट मिल रहा है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप अपना ध्यान रखें दोस्तों, स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें और आपको आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।